Bihar में तेजी से कोरोना अपने पांव फैलाते जा रहे हैं। तीसरी लहर की आहट ने शनिवार को पिछले 90 दिनों के आंकड़ों को तोड़ दिया है। महज 24 घंटे में पूरे बिहार में 4526 नए मामले निकलकर सामने आए हैं। वहीं राज्य में कोरोना से संक्रमित मरीजों की संख्या में भी लगातार वृद्धि हो रही है। अब संक्रमित मरीजों की संख्या 12000 के पार जा पहुंची है। बिहार स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की माने तो कोरोना से संक्रमित व्यक्ति महज दो दिनों के अंदर तीन से चार लोगों में लापरवाही से कोरोना बांट रहे हैं। यानी राज्य में कोरोना संक्रमण का चयन एक बार फिर बढ़ता जा रहा है। पूरे बिहार के 300 से अधिक प्रखंडों में कोरोना ने एक बार फिर अपने पांव फैलाए हैं। अस्पतालों में कोरोना जांच कराने वाले लोगों में लगातार इजाफा हो रहा है। लगातार आ रहे कोरोना मरीजों में गांव के लोगों में भी कोरोना की पुष्टि हो रही है। शनिवार को पटना में इलाजरत भागलपुर के शिवपुरी कॉलोनी के रहने वाले 21 वर्षीय युवक की कोरोना से मौत हो गई। उनके परिजनों का कहना है, युवक ने कोरोना वैक्सीन की डोज ली थी, इसके बावजूद पिछले दिनों कोरोना से संक्रमित हो गया था। युवक को सांस लेने में काफी परेशानी हो रही थी। इलाज के दौरान युवक की कोरोना ने जान ले ली। अब परिजनों में मातम पसरा हुआ है। शनिवार को पटना में एक और लोगों की कोरोना ने जान ले ली है। 60 वर्षीय बुजुर्ग पूर्णिया के रहने वाले हैं। उनकी मृत्यु भी शनिवार को पटना में इलाज के दौरान हो गई। राजधानी पटना कोरोना का हब बनता जा रहा है। यहां संक्रमण के दर में काफी तेजी से इजाफा हो रहा है। वहीं बात यदि भागलपुर की कर ले तो यहां एक बार फिर कोरोना ने मुश्किलें बढ़ा दी है। लगातार कोरोना के मामले निकलकर सामने आ रहे हैं। भागलपुर में कोरोना संक्रमित मरीजों की अब संख्या 236 जा पहुंची है। भागलपुर डीआईजी कार्यालय में तैनात सात लोगों में कोरोना की पुष्टि हो गई। स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आंकड़ों के मुताबिक भागलपुर के एक डीएसपी भी कोरोना के चपेट में आ गए हैं। उन्होंने खुद को होम आइसोलेट कर लिया है। महिला पुलिसकर्मी, अकाउंटेंट के साथ मेडिकल कॉलेज के छात्र छात्राओं के साथ चार और डॉक्टरों में भी कोरोना की पुष्टि हुई है। नवगछिया से तेरह, जगदीशपुर से तीन, रंगरा और गोपालपुर से एक एक मामले सामने आए हैं। कुल मिलाकर शनिवार को भागलपुर से उनसठ लोग संक्रमित पाए गए हैं। डॉक्टरों की माने तो कोरोना की तीसरी लहर ने बिहार में भी दस्तक दे दी है। आने वाले दिनों में तेजी से और कोरोना फैल सकता है। ऐसे में सावधानी बरतना बेहद जरूरी है, क्योंकि कोरोना के आंकड़े डराने वाले निकलकर सामने आ रहे हैं। आने वाले दिनों में तीसरी लहर की बड़ी आहट देखने को मिल सकती है। बहरहाल, यदि आपने अब तक हमारे चैनल न्यूज़ बयार को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर ले। साथ ही हमारे Facebook पेज को लाइक करें। देखते रहे न्यूज़ बयार। अगली वीडियो में आपसे हम जल्द मिलेंगे।